सनातन सुपन फल में आप सभी दोस्तों का एक बार फी स्वागत हैं सपने में भूत देखना, भूत प्रेत देखना, भूत पिसाच देखना, भूत बंगला देखना, भूत से लड़ना, भूत का पीछे पड़ना, भूत से डर कर भागयाना बहुत सारे सुपन आते हैं जब हमें भूत से सम्मंधित कोई सपना दिख जाता है तो क्या आर्थ होता है, क्या मतलब होता है इस वीडियो में हम सभी प्रकार के भूत से सम्मंधित सपनों के बारे में आपको जानकारी देंगे इस वीडियो को देखने के बाद आपको किसी दूसरी के वीडियो देखने की आवसेक्ता नहीं पड़ेगी क्योंकि हम सपन में देखे गए भूत से समंधित, प्रेट से समंधित या अन्य प्रकार के भूत चोड़ायल या आत्मा से समंधित या मृत्त विक्तियों से समाधित सोपन के बारे में इस वीडियो में हम विस्तार से बात करेंगे तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी पेश लाएं अगर आपके मन में कोई भी सपनों से समाधित प्रिश्ण है तो आप कमेंट भाक्स में कमेंट आवसिकरें चलिए दोस्तों बात करते हैं सपन के बारे में सपने में अगर आप कोई भी डरावना सपना देखते हैं भूत पिसाज प्रेत या अन्य प्रकार की जीव आत्माओं को आप सपने में देखते हैं मृत आत्माओं को जीव आत्माओं को मरे लोगों को भूत प्रेत को चुड़यल को या पिसाज को बैताल को आप सपन में देखते हैं इन सभी बुरी आत्माओं को सपन में देखने का अर्थ होता है कि यदि आप उनके प्रति कैसा ब्योहार कर रहे हैं और वह आत्मा आपके साथ कैसा ब्योहार कर रहे हैं जैसे कि आप उस आत्म के साथ या प्रित भूत के साथ आप अच्छा ब्योहार कर रहे हैं। उससे आप दोस्त की तरह रहे हैं या उसके साथ पाचीत कर रहे हैं। वह भी आपके साथ दोस्त की तरह मित्रता की तरह या एक अच्छी विक्ति की तरह एक अच्छी इंसान की तरह बिवहार कर रहा है या आप उसे डरते नहीं हैं तो इस प्रकार का सुपना आपको मान सम्मान दिलाता है आपके कारों में सफलता दिलाता है और आपको उन्नती क यह वो ले जाता है यह सपना आपको जल्द ही किसी कारी में मिलने वाली सफलता का संकेत कराता है सपने में अगर आप किसी भी भूत प्रेद बैताल या चुड़ेल से आप डर जाते ही घबडाती हैं तो इसकार्थ होता है कि आप आने वाले दिनों में कुई समस्याओं से डर जाएंगे और आपने कारी को अधूरा चुड़ देंगे तो सपने में किसी भी भूत प्रेद या वेताल से डरने की आवसेकता नहीं होती है क्योंकि ये सारे सुपन हमें ये संकेत कराते हैं कि आने वाले दिनों में हम किस प्रकार से अपने कारे को पोड़ कर पाएंगे या उन्हें अधूरा चुड़ देंगे तो सपने में अगर कोई भूत या प्रेद चुड़ेल या वेताल या अन्प्रकार की बुरी आत्मा आप परहमला करती है या आप के पीछे लग जाता है आप उसे डर जाते हैं तो इसका अर्थ होता है कि आप समस्याओं से डर कर अपने कारे अधूरे छोड़ देते हैं अगर आप किसी भी भूत प्रेत या वैताल को या वुरी आत्मा से आप सपने में लड़ते दिखाई देते हैं, उनको मारते दिखाई देते हैं, उनसे आप डरते नहीं हैं, ये कि युद्ध इस्तर पर क्रोध में आप उनको पचाड़ते दिखाई दे रहे हैं, तो इसका अ विलेंगी धन दौलत बढ़ेगा आपका समाज में रुत्बा होता है तो सपने में भूतों से लड़ना उनको मारना बहुत सुभ होता है सपने में अगर कोई भूत आप पर इस प्रकार हमला करता है कि आप अपनी जान बचा कर भागते हैं तो इस कार्थ है कि आप किसी समस्या में फोस जाएंगे और आप उस समस्या से काफी समय के बाद ही निकल पाएंगे तो समस्या जब भी आपको सपने में कोई भूत पर दिखाई दे तो उसकी आउस्था के आधार पर आप निड़े लें नमस्कार धनिवादा